कितनी देर का होगा वीडियो?
हाँ,
कितनी देर का होगा?
पंद्रह बीस मिनट मैक्सिमम, मैक्सिमम पंद्रह बीस मिनट। जैसे ही तीन बजे शुरू करिएगा। हेलो हेलो हेलो, आवाज़ तो है। हाँ, बैठ जाओ आराम से। पीएम हो गया ना, थ्री पीएम बोलते हैं ना,
फोर।
फोर पीएम। थ्री को क्या बोलते हैं?
ये भी तो है।
थ्री एम। हम पीएम लिख दिए थे साला,
अरे हाँ नहीं का सर ये होता है बारह के बाद तो ये होता है।
डरा देते हो यार। हाँ बाप रे, डरा देते हो। अपना फेसबुक खोल लेना, देखो कितना लोग देख रहा है क्या है।
फोन पे
हम्म, आ जाएगा ना, इंटेलेक्ट आईएएस हमारा कनेक्टेड है ना।
उनसे खोल लेंगे लिंक से ना।
नहीं नहीं, देखो अपने आप उसमें आ जाता है कि नहीं, अपने आप ही उसमें जाओ अंदर।
कर हो गया।
हम्म, हम्म। नमस्कार इंटेलेक्ट आईएएस, नमस्कार इंटेलेक्ट आईएएस के इस ऑनलाइन क्लासेस के संदर्भ में आज हम लोग यही बात करने चल रहे हैं कि why to join Intellect IAS. And when it comes to online classes, I would like to say why to join only Intellect IAS. Online तैयारी के लिए केवल इंटेलेक्ट आईएएस ही क्यों आपको ज्वाइन करना चाहिए, और फिर क्यों दूसरे ऑनलाइन पोर्टल या ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम नहीं ज्वाइन करना चाहिए। दोनों बातें। पर मैं ऐसे नहीं कह सकता कि उनको नहीं ज्वाइन करना है, लेकिन इतना ज़रूर कह सकता हूं कि हम why we are so exclusive and specific, हम कुछ ज़्यादा ही विशिष्ट हैं और बिल्कुल पृथक हैं। आप अगर कभी इंटेलेक्ट आईएएस का वेबसाइट विजिट किए होंगे तो आपको वहां ये एक चीज मिलती है लिखी हुई, India's uniquely designed online portal for civil services examination. तो ये यूनिकनेस क्या है, क्यों आपको इंटेलेक्ट आईएएस ज्वाइन करना चाहिए, ऐसी कौन सी यूनिक बातें हैं जिनके कारण आपको इंटेलेक्ट आईएएस ज्वाइन करना चाहिए। तो सबसे पहले ये आप देखें कि किसी भी क्लास को ज्वाइन करने के लिए आपका असली ऑब्जेक्टिव क्या होना चाहिए और क्या होता है। तो आपका अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव भी होता है और फिर कुछ अलग ऑब्जेक्टिव्स भी होते हैं, प्रायोरिटी बेस्ड ऑब्जेक्टिव होते हैं, इसलिए हम इसको ऑब्जेक्टिव्स कह देते हैं। आपके उद्देश्य क्या होते हैं, तो आपका जो उद्देश्य होता है वो अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव क्या है, टू क्वालिफाई द एग्जाम, ठीक है, to be an IAS, IPS, revenue service, जिसको जिस सेवा में जाने का मन रहता है वह उसका अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव होता है। वह उसका एक प्रकार से किसी भी क्लास को ज्वाइन करने का अंतिम लक्ष्य है। ये अलग बात है कि उसके जीवन का वो पहला लक्ष्य होता है। उस लक्ष्य की प्राप्ति के बाद फिर वो अपने जीवन में लगातार अनेक लक्ष्य जो है निर्धारित करता रहता है। लेकिन अभी कोचिंग ज्वाइन करने का आपका पर्पस क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है, तो ये है। अब इस ऑब्जेक्टिव के साथ आपके और भी पर्पस होते हैं, जैसे कि आपको क्या मिले, आपको यूपीएससी के लेवल की स्टडी मिले, यूपीएससी के लेवल का स्टडी मिले, अध्ययन मिले, कराया जाए आपको यूपीएससी के लेवल का। फिर जो है और क्या आपका जो है ऑब्जेक्टिव होना, पर्पस होता है, पर्पस कह लीजिए, ऑब्जेक्टिव कह लीजिए, कोई बात नहीं, ठीक है। फिर क्या होता है आपका कि आप जो है यूपीएससी द्वारा पूछे गए प्रश्नों का आराम से सहजता के साथ उत्तर दे सकें। मींस आप में answer you should have or you want to get answer writing capacity, ये आपको चाहिए।
और जो है फिर वो जो स्टेजेस हैं कि प्रीलिम्स क्वालिफाई करना चाहिए, मेन एग्जाम क्वालिफाई करना चाहिए, फिर इंटरव्यू में पहुंचना चाहिए, पर फिर एग्जामिनेशन मतलब तैयारी की रणनीति क्या पक्ष हो जाएगा वो, उसके बारे में हमने आपको बहुत बात बता रखी है। आप चाहें तो देख भी सकते हैं, तमाम सारे वीडियोस मेरे पड़े हुए हैं यूट्यूब पर, इंटेलेक्ट आईएएस के चैनल पर। चलिए आप देखिए कि अगर आपके ये प्राथमिक उद्देश्य हैं कि आपको यूपीएससी के लेवल का अध्ययन हो, अब यूपीएससी के लेवल का अध्ययन में बहुत महत्वपूर्ण और क्या बातें हैं, तो यूपीएससी के लेवल के स्टडी के साथ आपको चाहिए क्या कि यूपीएससी के लेवल का कंटेंट चाहिए। जो क्वेश्चंस वो पूछता है वो कंटेंट चाहिए। कंटेंट के लेवल पर बड़ी मारामारी है। जो विषय अंतर्वस्तु चाहिए, जिस मटेरियल जिसको आप स्टडी मटेरियल कहते हैं, वो जो स्टडी मटेरियल है वह भी इस स्तर का हो कि आपकी जो है तैयारी इस स्तर की हो जाए कि आप यूपीएससी को क्वालिफाई कर जाएं। अब इसके लिए कई चीजें चाहिए। सबसे पहला चाहिए, अब इनको अगर आप चाहते हैं कि टू बी एन आईएएस आप ज्वाइन करते हैं किसी कोचिंग को, तो इसके लिए द्विपक्षीय जो है बाई पार्टी एफर्ट होता है। एक तरफ आप अपना एफर्ट लगाते हैं तो दूसरी तरफ इंस्टीट्यूशन लगाता है, कोचिंग लगाता है जहां आप पढ़ रहे हैं। तो आप जो है अपने लेवल पर बहुत अच्छा एफर्ट कर रहे हैं, लेकिन आप जहां जुड़े हुए हैं अगर वहां से आपको अच्छा एफर्ट नहीं मिलता है तो फिर आपका परिणाम जो है वह नहीं मिल पाता। तो ऐसी स्थिति में इन दिस सिचुएशन क्या होगा, फिर यूपीएससी के लेवल का स्टडी है कि नहीं है ये कैसे पता चलेगा, ऐसे तमाम प्रश्न आपके मन में आते हैं। यूपीएससी के लेवल का कोई भी स्टडी है कि नहीं है, आज की ऑनलाइन दुनिया में ये बहुत सरल है आपके लिए जानना, बहुत आसान है। यूपीएससी के क्वेश्चन पेपर को उठा करके अपने सामने रखिए और जो लोग भी तमाम सारा दावा करते हैं उन सभी दावों को आप खुद ही चेक कर लीजिए, चेक बाय योरसेल्फ। अगर वो कहता है कि मैं बहुत बड़ा खूब एडवर्टीजमेंट कर रहा है, बहुत कुछ कर रहा है, बड़े बड़े स्टार को लेकर के आ रहा है प्रचार में, तमाम तरह के मीडिया जो है क्या कहते हैं, क्या प्लेटफॉर्म पे सब जगह उसका ऐड आ रहा है, तो आप कुछ ना करिए, आप उनके तमाम वीडियोस जो यूट्यूब वगैरह पर पड़े हैं उनको जाइए, क्वेश्चन पेपर रखिए, जिस टॉपिक पर उनका वीडियो है उससे रिलेटेड क्वेश्चन रखिए, जरा चेक कर लीजिए कहाँ है वो। फिर पूरी क्लास में भी आप देख लोगे कि पूरी क्लास के दौरान वो क्या कर रहे हैं, कहानी सुना रहे हैं, आकर्षित करने की कोशिश कर रहे हैं या कंटेंट की डिलीवरी कर रहे हैं।
ड्रामेबाजी कर रहे हैं, चेहरा आपको दिख जाएगा, किस लेवल का है वो व्यक्ति वह आपको पता चल जाएगा। तो आप जो है आसानी से स्वयं ही ये जान सकते हैं कि यूपीएससी के लेवल का स्टडी है कि नहीं, बशर्ते कि आप जो है क्वेश्चन बैंक रखें अपने पास और चेक कर लें। टॉपिक पढ़ाया गया, उससे रिलेटेड टॉपिक का क्वेश्चन का आंसर लिखने की पोजीशन में है आप, तो आप समझ लीजिए कि आपको आपके लेवल का मिल रहा है। होता नहीं है ऐसा, केवल इंटेलेक्ट आईएएस पे होता है ऐसा। इसीलिए मैंने कहा है कि why to join only Intellect IAS for online education. अगर आपको ऑनलाइन क्लास करना है, घर बैठे तैयारी करनी है, और जो है जरा कुछ विशिष्टताओं की बात अभी हम लोग करने चल रहे हैं, जो विशिष्टताएं, जो यूनिकनेस आपको इंटेलेक्ट आईएएस में मिलेगा वो शायद कहीं नहीं मिलेगा और नहीं मिलता है। मैंने भी बहुत जो है देखा है चीज़ों को, बहुत स्तर पर मैंने भी देखा है, बहुत सारे लोगों को देखा है, कुछ नहीं मिलता है। ठीक है, तीसरी बात यह है कि आपकी आंसर राइटिंग कैपेसिटी कैसे डेवलप होगी। तो आंसर राइटिंग कैपेसिटी कैसे डेवलप होगी, तो इसके लिए आपको लगातार आंसर लिखना पड़ेगा, और जब आप लगातार आंसर लिखेंगे तो आपका आंसर उस लेवल का है कि नहीं है यह भी पता होना चाहिए, यानी कि उसका इवैल्यूएशन हो और फिर आपको फीडबैक मिले। और अगर जो है मान लीजिए आप लिख करके नहीं भी भेज रहे हैं तो कम से कम जो क्वेश्चंस हैं उनके आंसर फॉर्मेटिंग तो आपको मिले। तो आप जब भी उत्तर लिखेंगे आपको पता चलेगा कि अच्छा ये इसमें पॉइंट्स होते तो हमारा उत्तर सही होता, ये पॉइंट्स नहीं है इसलिए हमारा उत्तर कमजोर है। यह भी बहुत जरूरी है। तो अब इसका मतलब ये है कि जरा आप देखिए कि हमारे यहाँ हम इंटेलेक्ट आईएएस में क्या कर रहे हैं। तो सबसे पहली बात तो ये है कि हम जो है एक्सपीरियंस्ड फैकल्टीज को लेकर के आते हैं। हमारे पास जो है वो एक्सपीरियंस्ड लोग हैं, पहली चीज। और जो है ज़्यादातर अकेडमीज जो हैं, हम यहाँ पर लिख देते हैं, एक तुलना कर देते हैं इंटेलेक्ट आईएएस के साथ क्या है खासियत और जो अदर अकेडमीज हैं, ठीक है, जो ऑनलाइन पढ़ा रही हैं उनकी सिचुएशन क्या है। हम लाते हैं या हमारे पास, आप मुझे ही देख रहे हैं और आप सभी जानते हैं कि मेरा खुद का ही दायरा कितना ज़्यादा है यूपीएससी में। सोलह वर्षों से ज़्यादा का समय हो गया, हंड्रेड्स ऑफ स्टूडेंट्स यूपीएससी में क्वालिफाई कर चुके हैं पर्सनली, जिनको मैंने मेंटर किया है, पर्सनल लेवल पर जिनको मैंने तैयारी में योगदान कराया है, किया है।
ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स से स्टेट सर्विसेज में जाने कितने स्टूडेंट्स क्वालिफाई कर चुके हैं उसका तो हमारे पास कोई जानकारी भी नहीं होती है। पहली बात, अदर अकेडमीज में क्या है साहब, इनके यहाँ कोई भी आता है और जो है 20, 22, 23 साल का लड़का, 22-23 साल की उम्र वाला एवरेज जो होता है वो बन जाता है यूपीएससी का guide teacher. Highly immature. And if the people are highly immature, how you can expect that you will get the content of UPSC level? कभी नहीं मिलेगा, संभव ही नहीं है, आपको खुद ही पता है। अब 22-23 साल का लड़का है तो वो ये तो पक्का है ना कि उसने कभी यूपीएससी का हो सकता है पीटी ही ना दिया हो, कोई अनुभव नहीं है, कोई एक्सपीरियंस नहीं है, एकदम इमेच्योर लोगों को ला करके बैठा देता है, या फिर ऐसे लोगों को बैठा देता है कुछ भी कोई पढ़ा रहा है, कोई बैकग्राउंड का कोई फर्क नहीं पड़ता, नॉलेज बेस का कोई फर्क ही नहीं पड़ता, कुछ भी पढ़ा रहा है, कोई आया कुछ भी पढ़ाना शुरू कर दिया। दूसरी बात, आपकी स्टडी में कंटिन्यूटी चाहिए। और मैंने जो है 50 दिन का एक जो आप सबको अनाउंस किया था कि 50 डेज क्रैश कोर्स चलेगा, 60 दिन चला, बीच में 2-4-5 दिन मेरी तबीयत मान लीजिए खराब हो गई, तो वो सब एडजस्ट करके 50 दिन पूरे चला। कंटिन्यूटी चाहिए, सततता चाहिए, आपको रेगुलर स्टडी होनी चाहिए, कंटिन्यूटी। और जो है रेगुलर स्टडी का मतलब यह भी नहीं होता है कि एकदम से ओवर बर्डन कर दिया, दिन भर क्लास ही चल रही है, ऐसा नहीं होता साहब। दिन भर क्लास में रहेंगे, खुद से क्या पढ़ेंगे? 3 घंटे साढ़े तीन घंटे यूपीएससी की तैयारी है, मान लो साल भर का टारगेट है, तीन साढ़े तीन घंटे का बहुत हो गया क्लास। 5 घंटे क्लास ही चल रही है, 6 घंटे क्लास ही चल रही है, अरे मर जाओगे भाई, तैयारी नहीं कर पाओगे, सुसाइडल है वो, ऐसा हो रहा है। फिर जो है ट्रायल एंड एरर मेथड चल रहा है वहां पे, आपको ये पसंद नहीं आए तो ये ले लो। अरे भैया ये कोई जो है क्या कहते हैं वस्तु नहीं है, ये कैरियर बनाने जा रहे हैं आप। ट्रायल एंड एरर मेथड से काम नहीं चलने वाला, ट्रायल एंड एरर मेथड चल रहा है। आपको ये वाला टीचर अच्छा नहीं लगा, कोई बात नहीं, आप पैसा मांगने लगे अपना वापस, हमको नहीं पैसा नहीं मिलेगा आपको, आप बहुत सारे और टीचर हमारे यहाँ वही सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं, आप दूसरे से पढ़ लीजिए। What is this? आप कैसे करेंगे?
हमारा इंटेलेक्ट आईएएस में बिल्कुल क्लियर है कि भाई कौन पढ़ा रहा है, किस कंटिन्यूटी में पढ़ा रहा है, and no trial and error. कोई जो है ट्रायल एंड एरर मेथड नहीं लागू होता है यहाँ पर, कोई नहीं। अगर आपको वो <clears throat> जो है हफ्ते दस दिन पंद्रह दिन एक महीना नहीं जमता है, आप फी वापसी मांगेंगे, आपको पूरी फी वापस आपके अकाउंट में भेज दी जाएगी। क्यों? क्योंकि यहां ऐसा कुछ भी नहीं है कि हम ट्रायल एंड एरर कर रहे हैं, तो ट्रायल एंड एरर मेथड भी यहां नहीं चलता। दूसरी बात, अगर आपने मेरी क्लासेस देखी होंगी तो आपको पता ही होगा, और नहीं देखी है तो यूट्यूब पे जाके देखिए क्लासेस कैसी होती हैं। तो एक ही साथ आप सारे स्टेप की तैयारी कर लेते हैं मेरी क्लास में। प्रीलिम्स के लिए भी जो करंट अफेयर्स की क्लास आप देखेंगे, बाकी तो क्रैश कोर्स हमारा प्रीलिम्स को ही फोक-, <coughs> फोकस था, इसलिए उसमें ज़्यादा तो नहीं, उसमें तो ज़्यादातर चीज़ें जो हैं वो प्रीलिम्स फोकस रहेंगी। लेकिन जब आप करंट अफेयर्स देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि चाहे प्री हो, चाहे मेन एग्जाम हो, और चाहे आपका पर्सनालिटी टेस्ट हो, in every exam and at every level you will find yourself in a very comfortable zone to qualify the exam. आप उन टॉपिक्स पर चाहे मेंस का उत्तर लिख दें, चाहे पर्सनालिटी टेस्ट में आपसे सवाल पूछा जाए, आप सब लिख देंगे, कोई दिक्कत ही नहीं है। Highly elaborative, explanatory, explanatory and exhaustive class होती है, बट फोकस्ड रहती है एग्जाम पर। तो एग्जाम ओरिएंटेड स्टडी होती है यहाँ पर, और कोई बकवास नहीं होती, एग्जाम ओरिएंटेड स्टडी होती है। और अदर एकेडमीज में जरा आप देखिए कि क्या एग्जाम ओरिएंटेड होती है, आपको पता चलेगा नहीं होती है। सब अपना माल बेच रहे हैं, दुकानदारी हो गई है, शिक्षा का कोई महत्व ही नहीं रह गया है। फिर आप देखिए कि आपकी आंसर राइटिंग की जो बात है, आप देखेंगे और पाएंगे हमारी क्लास में जो हम कर रहे हैं और करने जा रहे हैं ट्वेंटी सेवेंथ मई से, कि हर क्लास के साथ क्या होगा, हर क्लास के साथ उस टॉपिक पर जो भी क्वेश्चन बन सकता है, टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस जो भी बन सकते हैं, उनका देन एंड देयर पूरा का पूरा क्या होगा, डिस्कशन हो जाएगा। डिस्कशन एंड फॉर्मेटिंग, ठीक है। और प्लस एक क्वेश्चन आपको एज एन असाइनमेंट, असाइनमेंट भी मिल जाएगा। असाइनमेंट आप इसको लिखेंगे अपने पास घर पे, फिर जो है दूसरे दिन नेक्स्ट क्लास में सबसे पहले आपके असाइनमेंट की डिस्कशन और एलाबोरेशन होगा और फिर इसकी फॉर्मेटिंग दे दी जाएगी। जब आपको फॉर्मेटिंग पहले भी मिली थी, जो प्रीवियस क्वेश्चंस वगैरह थे या जो क्वेश्चन बन सकते थे उनकी फॉर्मेटिंग, और अब जो क्वेश्चन आपको असाइनमेंट के रूप में दिया गया था उसकी फॉर्मेटिंग, जब दोनों की फॉर्मेटिंग आपकी हो गई तो आपका काम हो गया, आपका काम हो गया, आपका तैयारी आंसर राइटिंग के लेवल की हो गई। ठीक है, अब इसके बाद जो है आप देखेंगे तो तमाम जो अदर अकेडमीज हैं वहां पर आपको ये स्ट्रेटजी मिलती ही नहीं है। कोई क्वेश्चन पेपर अलग लेकर के क्वेश्चन पेपर कराता रहता है, कोई क्वेश्चन कराता रहता है, तो कोई कोई किताब पढ़ाता रहता है, तो कोई एनसीईआरटी पढ़ाता रहता है, कोई कुछ करता रहता है। अरे भाई, तैयारी एज अ होल होती है, तैयारी as a whole, preparation as a whole. ठीक, फिर उसके बाद आपके डाउट क्लियरिंग सेशन रहते हैं, पांच दिन की class, Saturday preparation, Sunday test और संडे को डाउट क्लियरिंग सेशन। आपका जो भी डाउट है वह जो है लगातार क्लियर होता रहेगा। एक व्हाट्सएप ग्रुप रहेगा सभी स्टूडेंट्स का, उस पर जो है आपके डाउट्स आएंगे, उसका कंसर्न फैकल्टी जवाब देते रहेंगे। ठीक, और फिर जरा देखिए कि आपको ज्यादातर अकेडमीज में और क्या करना होता है, तो और अकेडमीज में हमेशा अलग-अलग सामान बेचा जाता है। यहाँ आपने एक कोर्स, जिस कोर्स में लिया एडमिशन, उस कोर्स के साथ आपको सपोर्ट मिल रहा है किन चीजों का, ये तो हो गया जो क्लास के दौरान चल रहा है। इसके बाद जो है प्रॉपर टेस्ट सीरीज भी आपको सपोर्ट के रूप में मिल रही है, प्रॉपर टेस्ट सीरीज। और ये जो टेस्ट सीरीज है इसका इवैल्यूएशन, इस पर फीडबैक, ये सारी चीजें आपको ओपन क्लास में दी जाएंगी। बिल्कुल डिस्कशन होगा एक एक प्रश्न का, और उन प्रश्नों का जवाब जो है उत्तर देखेंगे, जिनका डिस्कशन और उत्तर फॉर्मेट जब मैं आपको बताऊंगा तो आप उसको अपने आप जो है बिल्कुल सही तरीके से मूल्यांकित करते हुए खुद को पाएंगे कि आप किस लेवल का उत्तर लिखे थे। फिर उसके बाद जो है आप हमेशा टेलीफोनिक कन्वर्सेशन भी कर सकेंगे अपने, अ, फैकल्टीज से।
आप फोन कर सकते हैं, कोई भी डाउट है आप क्लियर कर सकते हैं। ज़्यादातर अकेडमीज में ऐसी कोई सुविधा नहीं है, उनका कोई कॉल सेंटर का आदमी फोन उठाएगा फिर बताएगा, ये बहुत सारे ड्रामे हैं, या कोई ड्रामा नहीं, सीधे। तो होगा क्या कि इंटेलेक्ट हो, हो क्या रहा है कि इंटेलेक्ट आईएएस ने आपकी तमाम ऐसी प्रॉब्लम्स जो हैं जो अदर अकेडमीज में नहीं जो है देखी जाती हैं, नहीं कंसीडर की जाती हैं, उन सभी प्रॉब्लम्स को यहाँ कंसीडर भी किया जा रहा है और आगे भी किया जाता रहेगा। प्लस एक और बात जान लीजिए कि यहाँ अन्य अकेडमीज की तरह कोई ट्रायल एंड एरर नहीं होने वाला है, ठीक है। और कोई ऐसा व्यक्ति नहीं रहेगा आपको पढ़ाने वाला जिसको अनुभव नहीं है, जिसको क्या कहते हैं बैकग्राउंड नहीं है यूपीएससी का, ठीक है। और जो है एक अंतिम बात मैं आपसे कहना चाहूंगा कि ज्यादातर अकेडमीज जो हैं इंटेलेक्ट आईएएस के अलावा उनके यहाँ सब तितर बितर है, स्कैटर्ड है। They are providing the things in very scattered manner. यहाँ बिल्कुल प्लानिंग के साथ एक एक चीज one by one with the calendar of the classes and the topics पूरे सालों भर आपको मिलने वाली हैं। Everything will be very clarified, defined, everything, और पूरे प्लान के साथ। बस केवल आप समझ लीजिए कि आपके साथ इंटेलेक्ट आईएएस कुछ इस तरह से जुड़ा है और जुड़ा रहेगा जैसे कि आप किसी फिजिकल क्लास में होते हैं, बस मुलाकात नहीं हो पाएगी। और उसके लिए भी मैं प्लान कर रहा हूं, जैसे जैसे थोड़ा थोड़ा बिजनेस और आगे ग्रो करता जाएगा। मेरी योजना यह भी है कि सभी के साथ इंटरैक्शन होगा कम से कम महीने में एक बार, व्यक्तिगत इंटरैक्शन पर्सनल लेवल पर। उसके लिए प्लानिंग चल रही है, किस तरह से आपके साथ पर्सनल इंटरैक्शन बनाया जाएगा उस पर मैं काम स्वयं कर रहा हूं। और आप जान लीजिए फाइनली मेरे बारे में कि मैंने इतने वर्षों में जो मैंने आपसे कहा कि हंड्रेड्स ऑफ स्टूडेंट्स को मैंने मेंटर किया है पर्सनली, तो आप समझ सकते हैं कि आपके साथ एक ऐसा गाइड है, ऐसा मेंटर है जो लगातार आपको सही रास्ते पर ले जाता रहेगा। और सही रास्ते पर ले ही नहीं जाएगा, बल्कि जो है आपको पूरी तरह से तैयार करेगा वंस फॉर ऑलवेज के लिए, वंस फॉर ऑलवेज के लिए। तो ये आप समझें कि ऐसी तमाम रणनीतियां हैं। आपको स्टडी मटेरियल मिलेगा, आपको क्लास नोट्स भी मिलेगी, आप मेरे साथ क्लास लेते हुए अपनी खुद की हैंड रिटन क्लास बना सकते हैं, हमारे जो भी और टीचर्स हैं उनके साथ भी क्लास लेते हुए आप क्लास नोट्स बना सकते हैं। ठीक है, तो कोई हौच पौच नहीं, वेरी वेरी क्लियरिटी के साथ, बहुत स्पष्टता के साथ आप जो है अपनी तैयारी कर सकते हैं हमारे साथ। और बाकी किसी भी एकेडमी में ऐसी कोई फैसिलिटी आपको नहीं मिलती है और ना मिलने वाली। और यही हमारा यूनिकनेस है, इसीलिए हमने यहाँ लिखा है India uniquely designed online portal. और यह जो है यूनिकनेस आपको बिल्कुल फिजिकल क्लासरूम जैसी फीलिंग देने वाला है, ये आप याद रखेंगे। और जो है किसी समस्या के साथ, किसी समस्या के आने पर सदैव आप मुझे वहां खड़ा पाएंगे। तो बस इतना ही, यही है रीजन कि आपको इंटेलेक्ट आईएएस ज्वाइन करना चाहिए। और एक और बहुत बड़ा रीजन है, मैं इतनी कम चार्जेस कर रहा हूं, फीस हमारी इतनी कम है कि आप सोच नहीं सकते हैं। मेंस कोर्स मान लीजिए जीएस का फॉर एन एग्जाम्पल, आप विजिट कर सकते हैं वैसे जाकर के हमारी website, for an example 49,500 mains का जनरल स्टडीज का। अब वो मेंस का केवल क्लास के लिए नहीं है कि हमने आपको क्लास दे दिया और पैसे आपसे ले लिए, उसमें आपका असाइनमेंट भी है, उसमें आपका मेंस का टेस्ट सीरीज भी है, एवरीथिंग इज इंक्लूडेड। दोबारा पैसा नहीं मांगा जाएगा कि अब टेस्ट सीरीज चालू हो रही तो फिर दीजिए 22,000। बाहर वाले जब आएंगे टेस्ट सीरीज में तो उनसे पैसा चार्ज होगा, बाकी जो स्टूडेंट किसी कोर्स में है तो उससे कोई चार्ज नहीं होगा। और आप सोचिए कि अगर आपको मेंस का कोर्स में ही आपकी टेस्ट सीरीज शामिल है तो आप कितनी फीस दे रहे हैं, 20, 22, 25 हजार रुपया। केवल टेस्ट सीरीज के लोग 25,000 रुपए, 28,000 रुपए ले ले रहे हैं। तो फी भी आपकी बहुत ज्यादा कंफर्टेबल जोन में है। आप आए, आप पढ़ें और आप पढ़ करके लाभ उठाएं। धन्यवाद। Thank you, thank you.